Hello Namaskar dosto, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने YouTube channel study 54 mainpuri में। डियर फ्रेंड्स, आज है 18 फरवरी और 18 फरवरी 2022 से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो देखिए, सबसे पहले तो प्रीवियस वीडियो के क्विक रिवीजन कर लेते हैं। प्रीवियस वीडियो का क्विक रिवीजन में पहला क्वेश्चन है हमारा, किस सिंगर कंपोजर का हाल ही में उनहत्तर वर्ष की उम्र में मुंबई के एक अस्पताल में निधन हो गया? तो किसका हो गया? बप्पी लाहिड़ी का। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्विक रिवीजन का, हरियाणा कैडर के किस आईपीएस अधिकारी को 15 फरवरी 2022 को गुड़गांव की पहली महिला पुलिस आयुक्त नियुक्त किया है? तो किसे किया है? कला रामचंद्रन को। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्विक रिवीजन का। नेक्स्ट है, फ्रैंक वाल्टर स्टीनमियर को हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति के रूप में दूसरे कार्यकाल हेतु चुना गया है? तो किस किस देश के चुना गया है? जर्मनी के। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्विक रिवीजन का, विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन 2022 की मेजबानी कौन सा देश कर रहा है? तो भारत कर रहा है। ठीक है, ये कौन सा हो रहा है हमारा? ये हमारा 21वां शिखर सम्मेलन हो रहा है और 2021 में कौन सा हुआ है? 20वां शिखर सम्मेलन हुआ है। ये आप याद रखेंगे, कल मैंने डिस्कस किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के मौजूदा वित्त वर्ष 2021-22 के लिए भारत के आर्थिक विकास के अनुमान को घटाकर निम्न में से कितने प्रतिशत कर दिया है? तो कितने प्रतिशत कर दिया है? 9%। पहले कितना था? 9.5 था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्विक रिवीजन का, मेदाराम जातरा मेदाराम जातरा भारत के किस राज्य में मनाया जाने वाला मेला है? तो किस राज्य में मनाया जाने वाला मेला है? तेरांग तेलंगाना में। ठीक है, चलिए चलते हैं आज के पहले क्वेश्चन पर। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, भारतीय सेना के deputy chief of army staff के रूप में निम्न में से किसने पदभार संभाल लिया है? तो किसने संभाल लिया है? चन्नीरा पोनप्पा ने। ठीक है, यानी कि option D is the right answer. चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, IPL franchise Kolkata Knight Riders ने किसे टीम का नया कप्तान नियुक्त किया है? तो किसे किया है? श्रेयस अय्यर को, यानी option B is the right answer. कुछ आईपीएल के बारे में इंपॉर्टेंट फैक्ट भी देख लेते हैं। इंपॉर्टेंट फैक्ट क्या है देखिए, आईपीएल की फुल फॉर्म क्या है? Indian Premium League. अब इसका पहला टूर्नामेंट कब हुआ था? 2008 में हुआ था।
अगला कब होगा? 2022 में होगा। सबसे ज़्यादा रन किसने बनाए थे? विराट कोहली ने बनाए थे, 6235 बनाए थे, ठीक है। और सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाला आईपीएल में कौन है? लसिथ मलिंगा, ठीक है, यानी कि 170 विकेट लिए थे इन्होंने। अब देखिए आईपीएल का हेडक्वार्टर कहाँ है? मुंबई में है। चेयरमैन कौन है? राजीव शुक्ला है। स्थापना कब हुई थी? तो स्थापना 2007 में हुई थी, ललित modi ने की थी, जो कौन है? बीसीसीआई के सदस्य हैं, ठीक है। तो बीसीसीआई के सदस्य थे हमारे ललित modi, उन्होंने ही 2007 में इसकी स्थापना की थी। किसकी? आईपीएल की, ठीक है। स्थापना आप लिखेंगे 2007 में, ठीक है। स्थापना तो 2007 में हुई है, लेकिन पहला टूर्नामेंट आईपीएल टूर्नामेंट कब खेला गया? टी ट्वेंटी दो हज़ार आठ में खेला गया। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने अवकाश प्राप्त किस वाइस एडमिरल को देश का पहला राष्ट्रीय समुद्री सुरक्षा समन्वयक नियुक्त किया है? तो देखिए किसे नियुक्त किया है? जी अशोक कुमार को, यानी कि option A is the right answer. G Ashok Kumar को केंद्र सरकार ने क्या किया है? पहला राष्ट्रीय समुद्री सुरक्षा समन्वयक नियुक्त कर दिया है, ठीक है। जो क्या थे ये अवकाश, अवकाश पे थे, यानी कि लीव पे थे, फिर भी इन्हें नियुक्त कर दिया है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति एर्दोगन ने तुर्की देश का नाम बदलकर क्या कर दिया है? तो देखिए तुर्की का नाम बदलकर क्या हो गया है? तुर्की, ठीक है, यानी कि option C is the right answer. कुछ तुर्की के बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी देख लेते हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, राजधानी कहाँ है? अंकारा में है, अंकारा लिखेंगे आप। नेक्स्ट क्या है इंपॉर्टेंट पॉइंट? भाषा क्या है? भाषा तुर्की है, ठीक है, भाषा क्या है? तुर्की है। नेक्स्ट पॉइंट है, राष्ट्रपति हैं रिसेप तय्यप ईदोगान, ठीक है, लिख दे रहे हैं इसको हम आपके लिए, रिसेप तय्यप ईदोगान, ठीक है, ये है इसके कौन? राष्ट्रपति। नेक्स्ट प्रधानमंत्री कौन है? प्रधानमंत्री है बिन अली अल्दरम, ठीक है, बिन अली अल्दरम, अल्दरम, ठीक है। ये आप इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आप नोट कर लीजिए। डियर फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन हमारा एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इससे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट मैंने डिस्कस किए हैं आप इन्हें कॉपी पर नोट कर लीजिए, ठीक है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने हाल ही में सोलोमन द्वीप पर अपना दूतावास खोलने की बात कही है? तो किस देश ने कही है? अमेरिका ने, यानी कि option D is the right answer, ठीक है। क्या किया है? दो दूतावास खोलने की बात इन्होंने अपनी रखी है। तो देखिए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी देख लेते हैं।
जो सोलोमन द्वीप है, सोलोमन द्वीप के इम्पोर्टेंट पॉइंट क्या है? सोलोमन द्वीप की राजधानी है होनर होनियारा, ठीक है। और गवर्नर जनरल कौन है? डेविड बोनागी, ठीक है, डेविड बोनागी इसके गवर्नर जनरल है। और प्राइम मिनिस्टर कौन है? मानस सोगावारा, ठीक है। चलिए डियर फ्रेंड चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने हाल ही में सोलोमन द्वीप पर अपना दूतावास खोलने की बात कही है? तो किसने कही है? अमेरिका ने कही है, यानी कि option D is the right answer, ठीक है। अमेरिका से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी देख लेते हैं। अमेरिका से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है? राष्ट्रपति हैं जो बाइडन, ठीक है, राष्ट्रपति कौन है? जो बाइडेन, आप लिखेंगे जो बाइडन, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है उपराष्ट्रपति। उपराष्ट्रपति कौन है? उपराष्ट्रपति है कमला हैरिस, यानी कि कमला बहन, आप याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, असम सरकार ने हाल ही में किस देश के प्रतिष्ठित उद्योगपति का अपना सर्वोच्च नागरिक सम्मान असम वैभव प्रदान किया है? ठीक है, तो किस देश के किस प्रतिष्ठित उद्योगपति को दिया है? देख लेते हैं, टाटा रतन को दिया है, ठीक है, किसे दिया है? टाटा रतन, जो टाटा रतन हमारी कंपनी है उसको दिया गया है, ठीक है। अब देखिए असम के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं। असम के इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है? असम के गवर्नर कौन है? जगदीश मुखी है। गवर्नर आप याद रखेंगे जगदीश मुखी, ठीक है, जगदीश मुखी है। एंड राज्यसभा की सीटें कितनी है? सात हैं। और लोकसभा की सीटें कितनी है? चौदह है। हाई कोर्ट कहाँ पर है? गुवाहाटी में है, ठीक है, गुवाहाटी। इस तरह से आप ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स नोट करेंगे। अब देखिए असम में स्थित कुछ इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क मैंने कल डिस्कस किए थे, फिर से एक बार रिवीजन करवा देते हैं। असम में नेशनल पार्क कौन-कौन से हैं? Raimona national park, Manas, Dibru Saikhowa national park and Kaziranga national park हमारे असम के प्रमुख नेशनल पार्क हैं। काजीरंगा नेशनल पार्क की स्थापना कब हुई थी? 1905 में हुई थी और ये एक, एक सींग वाले गैंडों के लिए फेमस है, ठीक है। तो इतना क्विक रिवीजन है और आप ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बार-बार रिवाइज करेंगे तो आपके माइंड में रहेंगे, ठीक है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। सेवन क्या है हमारा? हाल ही में किस राज्य के पुलिस ने स्मार्ट कार्ड शस्त्र लाइसेंस की शुरुआत की है? तो किस राज्य की पुलिस ने की है? दिल्ली की, ठीक है, यानी कि option C is the right answer. Delhi के इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है? मुख्यमंत्री है अरविंद केजरीवाल।
अरविंद केजरीवाल हैं। और उपराज्यपाल कौन है? अनिल बैजल हैं। और ये हमारा जो दिल्ली है वो यमुना किनारे के, यमुना नदी के किनारे स्थित है, ठीक है। दिल्ली में कुछ प्रमुख अनुसंधान है, कौन कौन से? भारतीय मौसम विज्ञान अनुसंधान है और एक सेंट्रल रोड रिसर्च इंस्टीट्यूट भी है, ठीक है। ये प्रमुख है दो जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, आप कॉपी पर नोट कर लीजिए। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भोजपुरी गायक और भाजपा सांसद मनोज तिवारी खादी और बिहार के हस्तशिल्प के ब्रांड एम्बेसडर ब्रांड एम्बेसडर बन गए हैं, ठीक है। किसके? खादी और बिहार के हस्तशिल्प के, ठीक है। जो हस्तशिल्प हमारी एक कला होती है उसके ब्रांड एम्बेसडर बन गए हैं। तो देखिए मनोज तिवारी खादी के कपड़े के उद्योग को बढ़ावा देंगे, जिसे महात्मा गांधी ने भारत के स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान लोकप्रिय बनाया था। बिहार के राज्यपाल कौन है? फागू चौहान है। बिहार की राजधानी कहाँ है? पटना है। बिहार के मुख्यमंत्री कौन है? नीतीश कुमार है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे जो आप कॉपी पर अच्छे से नोट करिए और बार-बार रिवाइज करिए। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। कौन सी संस्थान विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन की मेजबानी करता है? तो कौन सा, कौन सी संस्थान करती है? ऊर्जा और संसाधन संस्थान, ठीक है। मैंने इस क्वेश्चन के बारे में कल थोड़ा सा डिस्कस किया था और अभी क्विक रिवीजन में भी बताया है, आप देख लीजिए। इसके बाद ये पूछा है कि कौन सी संस्थान कर रही है, ये क्वेश्चन पूछा है, तो इसलिए ऊर्जा और संसाधन संस्थान हमारी जो है वो क्या करता है, सम्मेलन की मेजबानी करता है, ठीक है। तो देखिए कुछ इंपॉर्टेंट इसके बारे में देख लेते हैं। ऊर्जा और संसाधन संस्थान ने विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन के नवीनतम संस्करण की मेजबानी की है। जो नवीनतम संस्करण हमारा 21वां संस्करण है, इसकी मेजबानी की है, ठीक है। किसने? ऊर्जा और संसाधन संस्थान ने। ये कहाँ पर है? ये हमारा न्यू दिल्ली में है, ठीक है। तो न्यू दिल्ली ने ही तो इस बार की है, मेजबानी करेगा न्यू दिल्ली, ठीक है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, उधमपुर श्रीनगर बारामूला रेल लिंक भारतीय रेलवे की सबसे लंबी सुरंग टी फोर्टी नाइन, जो कि कितनी लंबी है, बारह दशमलव सात पाँच आठ किलोमीटर को कनेक्ट किया है, ठीक है। ये जो हमारी एक सुरंग अभी जल्दी ही, जल्दी का मतलब 15 फरवरी 2022 को एक सुरंग हमारी बनी है टी फोर्टी नाइन बनकर रेडी हो गई है। इसके बारे में कुछ आपको इम्पोर्टेंट पॉइंट्स बताते हैं। देखिए 15 फरवरी 2022, ये आप डाटा याद रखेंगे, को कटला बनिहाल सेक्शन पर सुम्बर और अर्पचला स्टेशन के बीच टनल खोला गया है। कौन सा? टी फोर्टी नाइन का ब्रेक थ्रू हुआ है, ठीक है। और ये टनल टी फोर्टी नाइन जो है ये समुद्र तल से चौदह सौ से सोलह सौ मीटर की ऊंचाई पर स्थित है, ठीक है। और सुरंग के दोनों सिरे जो हैं वो जम्मू कश्मीर के रामबन जिले में स्थित है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन होंगे हमारे आज की हिस्ट्री पर आधारित। तो देख लेते हैं आज की हिस्ट्री क्या है। पहला क्वेश्चन है हमारा, आज ही के दिन यानी 18 फरवरी 1836 में भारत के महान संत और विचारक रामकृष्ण परमहंस उर्फ गदाधर चटर्जी का पश्चिम बंगाल के हुगली जिले में जन्म हुआ था। कहाँ पर हुआ? पश्चिम बंगाल के हुगली जिले में। किसका? कौन है? हमारे परमहंस रामकृष्ण परमहंस एंड गदाधर भी इन्हें कहते थे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट इनका इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है? उन्होंने लोगों से हमेशा एकजुट रहने और सभी धर्मों का सम्मान करने की अपील की थी। और उनके प्रमुख शिष्यों में स्वामी विवेकानंद जी थे, जिन्होंने अठारह सौ सत्तानवे में रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी, ठीक है। ये क्वेश्चन भी इम्पोर्टेंट है। रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? तो हमारे स्वामी विवेकानंद जी ने की थी, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं आज की हिस्ट्री। आज ही के दिन 18 फरवरी 1905 को श्याम जी कृष्ण वर्मा ने लंदन में इंडिया होम रूल सोसाइटी की स्थापना की थी। इसका उद्देश्य क्या था? ब्रिटिश भारत में स्वशासन के कारण को बढ़ावा देना। नेक्स्ट चलते हैं आज की हिस्ट्री पर। नेक्स्ट है सन 1930 में प्लूटो की खोज आज ही के दिन क्लाइड टाम्बा द्वारा की गई थी। इसे लंबे वक्त तक हमारे सौर मंडल का नौवां ग्रह माना गया था, लेकिन बाद में इससे यह दर्जा छीन लिया गया, ठीक है। इसका परिक्रमण काल कितना है? 248 वर्ष है, यानी कि ये सूर्य का एक चक्कर लगाने में 248 वर्ष का समय लेता है, ठीक है। तो डियर फ्रेंड्स चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है 18 फरवरी सन उन्नीस सौ उनासी में पहली और अब तक के रिकॉर्ड में अंतिम बार हिमपात की घटना भी हुई थी, ठीक है। तो ये भी हमारी एक इम्पोर्टेंट घटना है जो कब हुई थी? 18 फरवरी उन्नीस सौ उनासी को हुई थी, ठीक है। तो डियर फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही रखते हैं, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और लाइक और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए नमस्कार, हैव ए नाइस डे।